अर्धमत्स्येंद्रियआसन, वक्रासन और अर्धमत्स्येंद्रियआसन कुछ कुछ मिलते जुलते होते हैं। इसे करने के लिए हमें पहले जैसे हमने अपने लेफ्ट लेग को फोल्ड करेंगे। हमने जब वक्रासन किया था तो जो पैर फोल्ड किया उसे उसी साइड में रखा था, लेकिन इसमें हमें अपोजिट साइड रखना होगा और इसमें हाथ भी दूसरा होगा। इसमें हमने जो बाएं पैर को फोल्ड किया है और जो हाथ है वो दायां होगा, लेकिन हम इसमें पंजे को पकड़ेंगे और जो पैर हमारा सीधा है इसे हम फोल्ड कर लेंगे। चाहे आप हाथ चेंज करने से पहले फोल्ड कर लो पैर को या बाद में फोल्ड कर लो, आपकी मर्जी है। फिर जो पीछे हाथ है उसे पीछे से लाते हुए थाई पर रखेंगे और कमर सीधी रखते हुए पीछे की तरफ देखेंगे। जो पैर मोड़ा हुआ है उसका पंजा पीछे की तरफ रहेगा। ये हुआ आपका अर्धमत्स्येंद्रियआसन। अर्धमत्स्येंद्रियआसन करने के बाद आप इसे 10 से 15 सेकंड होल्ड करें। जब आप रिलैक्स करेंगे तो जो हाथ पहले पीछे गया है उसको पहले ज़मीन पर लाएंगे, ज़मीन पर ले आए। अब जो हाथ ये आपने ट्विस्ट किया हुआ है, क्रॉस किया हुआ है, इसे वापस ले आएंगे। जो पैर सीधा है उस पैर को सीधा करेंगे और जो पैर क्रॉस किया हुआ है उसे सीधा करेंगे। दोनों हाथ बराबर में सीधे बैठेंगे। तो ये हुआ अर्धमत्स्येंद्रियआसन।